आज बनाते हैं rajma masala, वो भी बिल्कुल Panjabi स्टाइल में। इसे बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल गर्म किया है। इसमें जीरे डालकर कुछ खड़े मसाले जैसे कि बड़ी इलायची, एक दो लौंग, एक दो काली मिर्च डालकर हरी मिर्च डालेंगे। इसके बाद इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज थोड़ा सा भूंज लेंगे। उसके बाद इसमें हम लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब प्याज को बिल्कुल सुनहरा होने तक भूनना है हमें। तब तक हम कुछ सूखे मसाले तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच गर्म मसाला डालकर इसको इसमें पानी मिलाकर एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। और जब प्याज बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तब ये मसाला इसमें ऐड कर देंगे। ऐसा करने से हमारे मसाले जलेंगे भी नहीं और बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इस मसाले को बहुत अच्छे से भूनने के बाद इसमें आप, मैंने दो टमाटरों की प्यूरी बना कर रखी थी, उसे ऐड कर दीजिए। और इसे बिल्कुल जब तक तेल रिलीज़ ना हो जाए तब तक आप इसको अच्छे से मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको अच्छे से पका लीजिए। इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है मैंने कलर के लिए, इससे बहुत अच्छा कलर भी आएगा। और मैंने rajma को रात को भिगो कर रखा था, सुबह मैंने इसमें कुकर में डालकर तीन से चार सीटी लगाई हैं। ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसको मसाले में ऐड कर देंगे। और अगर आपको गाढ़ा खाना पसंद है तो आप बस ऐसे ही रहने दीजिए, बस एक से दो मिनट पका लीजिए, आपके rajma तैयार हैं। पर मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और वो पानी भी जो rajma को उबालते वक्त मैंने यूज़ किया था, ये वही पानी है, इसको ऐड कर देंगे। नमक मैंने rajma को उबालते वक्त डाला था, आपको अगर लगता है कि और डालना है तो आप और ऐड कर दीजिए। और बारीक कटा हुआ धनिया डालकर आप एंजॉय कीजिए rajma को चपातियों के साथ या फिर चावलों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।